Hello students, good morning. I am Doctor Anju और आज मैं आपको आ, मेरे subject teacher teaching and technology का यूनिट सेकंड का रिवीजन कराऊंगी। एज you know, मेरा सिलेबस तो सब मैंने कंप्लीट करा दिया था, बट क्योंकि लॉकडाउन की वजह से आप सब घरों में सुरक्षित हैं और पढ़ाई को जारी रखते हुए मैं आपको रिवीजन करा रही हूँ। तो यूनिट सेकंड जो है task of teaching, शिक्षण की अवस्थाएं, उसका हम शॉर्ट में आज रिवीजन करेंगे। तो जो ये शिक्षण की अवस्थाएं हैं इनको हम दो पार्ट में रिवाइज करेंगे, जिसमें से पहला है फेजेस ऑफ teaching और दूसरा है लेवल्स ऑफ teaching. तो पहला हम लेते हैं फेजेस ऑफ teaching, शिक्षण की अवस्थाएं। तो जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसा कि आप जानते हैं, जितनी भी शिक्षण क्रियाएं हैं वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं teaching में, because they help the students in learning, क्योंकि वो बच्चों को अधिगम में सहायता करती हैं। Teaching activities are classified into three steps. तीन स्टेप्स में हम इनको डिवाइड कर सकते हैं, या हम कह सकते हैं कि शिक्षण की तीन अवस्थाएं होती हैं। जैसा कि पहला है प्री एक्टिव फेज, पूर्व तत्परता अवस्था, दूसरा है इंटरैक्टिव फेज, अंतः प्रक्रिया अवस्था, और तीसरा है पोस्ट एक्टिव फेज, अंतिम अवस्था। अब जब प्री एक्टिव फेज को अगर हम देखते हैं तो प्री एक्टिव फेज वो होती है जिसमें शिक्षण के लिए योजना तैयार की जाती है। कक्षा शिक्षण से पूर्व शिक्षक जो भी कार्य करता है वो सब इसी स्टेप के अंदर आते हैं। और इसमें जो ऑपरेशंस हैं, जो क्रियाएं हैं, वो चार पार्ट में हम बांट सकते हैं। पहला है डिटर्मिनेशन ऑफ teaching ऑब्जेक्टिव्स, यानी शिक्षण के उद्देश्यों को निर्धारित करना। दूसरा सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट मैटर, पाठ्य वस्तु का चयन करना। तीसरा है sequencing of elements of of content, पाठ्य वस्तु के अवयवों की क्रमबद्ध व्यवस्था। चौथा डेवलपमेंट ऑफ teaching स्ट्रैटेजीज, शिक्षण आव्यूह का विस्तार। अगर इन शॉर्ट में बताऊं, शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण, यानी पहले में जो टीचर है वो उद्देश्यों को निर्धारित करता है, बिहेवियरल चेंज के लिए व्यवहार परिवर्तन के रूप में उनको परिभाषित करता है, और वो ब्लूम टैक्सोनॉमी का प्रयोग करता है। इसमें जो भी उद्देश्य हैं ये ये दो प्रकार के होते हैं। एक तो छात्रों के पूर्व व्यवहार के रूप में, जिसे हम एंटरिंग बिहेवियर कहते हैं, और दूसरा है छात्रों का अंतिम व्यवहार, जिसे हम टर्मिनल बिहेवियर कहते हैं। तो इस तरह से सेकंड क्या है, सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट मैटर, यानी पाठ्य वस्तु का चयन। छात्रों को पढ़ाए जाने वाली पाठ्य वस्तु के संबंध में शिक्षक इस पॉइंट के अंदर निर्णय लेता है। सेकंड पॉइंट में टीचर निर्णय लेता है कि उसे कौन सी पाठ्य वस्तु पढ़ानी है, उसे किस भाषा में, किस तर्क के संबंध में, किस संकेत से, किस चिन्हों से उसको कंटेंट को पढ़ाना है। और ये मालूम भी करता है वो कि पाठ्य वस्तु के लिए छात्रों का व्यवहार कैसा है, किस पाठ्य वस्तु को किस स्तर पर किस तरह से उसको प्रस्तुत किया जाए। इसके बाद जब पाठ्य वस्तु का चयन कर लेता है वो, तो तीसरा पॉइंट जो हमारा है sequencing of elements of content, यानी पाठ्य वस्तु के अवयवों की क्रमबद्ध व्यवस्था। जब पाठ्य वस्तु का वो संश्लेषण विश्लेषण कर लेता है तो उसके बाद उसको क्रमबद्ध तरीके से व्यवस्थित करता है। पाठ्य वस्तु को छात्रों के स्तर के ध्यान में रखते हुए शिक्षक अपने प्रस्तुतिकरण के लिए सारा जो शिक्षण है उसके लिए एक व्यूह रचना का निर्माण करता है और किन किन चीज़ों को उसमें प्रधानता देनी चाहिए, किन किन चीज़ों को ज़्यादा हमें इम्पोर्टेंस देनी है, teaching स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए, इन सबको वो सिक्वेंशली अरेंज करता है। फोर्थ पॉइंट है इसमें डेवलपमेंट ऑफ teaching स्ट्रैटेजीज। तो यहाँ पर इन तीनों पॉइंट्स को करने के बाद अब जो कंटेंट है, जो उसने एनालाइज किया है, जिस कंटेंट को टीचर ने सेलेक्ट किया है, उसको किस किस शिक्षण आव्यूह के दौरान उसे पढ़ाया जाए, किस स्ट्रैटेजी को यूज़ किया जाए, कब उसे प्रश्न पूछना है, कब उसे लेक्चर देना है, कब उसे चार्ट का प्रयोग करना है, कब उसे ब्लैक बोर्ड यूज़ करना है, इन सब का फोर्थ पॉइंट के अंदर टीचर डिसाइड करता है। तो ये है हमारी प्री एक्टिव फेज, यानी वो सब क्रियाएं जो एक शिक्षक या टीचर क्लास में जाने से पूर्व करता है। अब प्री एक्टिव फेज के बाद हमारी दूसरी फेज आती है इंटरएक्टिव फेज ऑफ teaching, यानी अंतः प्रक्रिया अवस्था। वह अवस्था जिसमें टीचर क्लास में जाने के बाद जो क्रियाएं करता है वो सारी एक्शंस इस उसमें आते हैं पॉइंट के अंदर। अब यहाँ पर इस अवस्था को अंतःक्रिया अवस्था में निम्नलिखित क्रियाएं प्रमुख रूप से होती हैं। फर्स्ट है इसमें साइजिंग ऑफ the class, यानी कक्षा के आकार की अनुभूति। टीचर जैसे ही क्लास में जाता है सबसे पहले वो कक्षा के साइज को देखता है, उसकी पूरी दृष्टि सारी कक्षा में घूम जाती है और वो ये पता लगाता है कि कौन सा बच्चा किस समस्या को उत्पन्न कर सकता है, कौन सा छात्र उसे teaching में हेल्प करेंगे, इस सब की वो अनुभूति करता है और इसके बाद वो अपना कंटेंट जो है वो पढ़ाना स्टार्ट करता है। सेकंड पॉइंट इसमें आता है डायग्नोसिस ऑफ the learners, छात्रों का निदान। तो छात्रों का निदान यहाँ पर अनुभूति के बाद शिक्षक ये मालूम करता है कि छात्रों का स्तर क्या है, किस लेवल के हैं वो छात्र, उनका विषय में पूर्व ज्ञान क्या है, पहले प्रीवियस नॉलेज क्या है। तो इस तरह से तीन पार्ट्स में या तीन एस्पेक्ट्स पे वो प्रयास करता है कि पहले तो वो छात्रों की कैपेबिलिटीज़ को देखता है, उसके बाद उनकी इंटरेस्ट को देखता है और इसके बाद उनका जो उसकी प्रिय पिछली शैक्षिक पृष्ठभूमि है उसको देखता है। इन तीनों लेवल को ध्यान में रखकर वो छात्रों का जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको निदान करता है। थर्ड पॉइंट सेकेंड फेज का आता है इनिशिएशन एंड रिस्पॉन्स, स्वक्रम तथा अनुक्रियाएं। शिक्षण के अंतर्गत जो क्रियाएं होती हैं, जो एक्टिविटीज होती हैं ड्यूरिंग teaching, उनको हम we can divide them in two parts. First one is the initiation and second one is the response. इन दोनों क्रियाओं क्रियाएं ये छात्र और टीचर के मध्य होती हैं, यानी पहले टीचर इनिशिएट करता है, वो क्वेश्चंस पूछता है एंड उसका रिस्पॉन्स स्टूडेंट देते हैं। ऐसे ही जब स्टूडेंट पूछता है तो उसका रिस्पॉन्स टीचर देता है। तो इस तरह से ये interaction between teacher and students चलती रहती है। इस सेकंड फेज के बाद थर्ड फेज आती है हमारी post active phase of teaching. In this step the teacher asks the questions to evaluate the behavioural change of the student. जो भी उसके बिहेवियर में चेंज हुए लास्ट में उसे टीचर teaching कराने के बाद उनका इवैल्यूएशन करता है बाय आस्किंग the questions, कुछ क्वेश्चंस पूछ के, चाहे वो ओरली पूछे या वो रिटर्न में दे। And she focused on the following operations. कौन से ऑपरेशंस पर वो फॉलो करता है ड्यूरिंग this phase? First है defining the exact dimensions of the teaching changes, शिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन के शुद्ध रूप की परिभाषा। यानी अंत में शिक्षक जो है वो शिक्षण के द्वारा जो भी उसके बिहेवियरल चेंज आए हैं, उसने जो बिहेवियरल चेंज किए हैं स्टूडेंट के अंदर, उनको टेस्ट करता है और उसे वास्तविक व्यवहार का अपेक्षित व्यवहार से तुलना करता है। यानी जो उसका प्रीवियस वो था बिहेवियर था, उसमें फिर एक्सपेक्टेड बिहेवियर कितना हुआ, कितने चेंजेस आए, उन सब का वो एवेल्युएशन करता है। और इसी उसके बाद इन सब पर निष्कर्ष पर ये पहुंचता है कि कौन से ये युक्ति या कौन सी टेक्निक्स और कौन से मेथड्स जो मैंने यूज़ किए हैं वो कौन से इफेक्टिव रहे और कौन से ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहे। सेकेंड पॉइंट है इसके अंदर selecting appropriate teaching devices and techniques, मूल्यांकन की उपयुक्त विधियों का चयन। तो यहाँ पर व्यवहार परिवर्तन का पता लगाने के लिए टीचर एक ऐसी टेक्निक का या कुछ ऐसी डिवाइसेस का यूज़ करता है जो रिलायबल हो और वैलिड हो, जिससे स्टूडेंट के कॉग्निटिव एंड नॉन कॉग्निटिव दोनों एस्पेक्ट्स को वो इवेलुएट कर सके। थर्ड इसमें है changing the strategy in terms of evidence evidences gathered, प्राप्त सबूतों से शिक्षण नीतियों में परिवर्तन, यानी जो भी उसके उसको एविडेंसेस उसने गैदर किए हैं इवैल्यूएशन के थ्रू, उनसे शिक्षक जो है पता करता है कि कौन सी जो इंस्ट्रक्शंस हैं, कौन सी teaching स्ट्रैटेजीज हैं, मेथड्स हैं जो ज़्यादा इफेक्टिव रहे हैं और उन किन शिक्षण नीतियों में कमियां रह गई हैं, इनसे में क्या सुधार होने चाहिए जिससे कि वो teaching ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर सके। तो इस तरह से ये तीन लेवल हैं teaching के, memory level, understanding level, sorry इस तरह से ये तीन फेजेस हैं जो हमने अभी पढ़ी थी, pre active phase, interactive phase and post active phase. Phases के बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है लेवल्स ऑफ teaching. Teaching जो है टीचर कई लेवल पर करता है, जो जानकारी देता है बच्चे को डिफरेंट लेवल पर देता है। उस लेवल के अकॉर्डिंग teaching के तीन स्तर बताए गए हैं। फर्स्ट है मेमोरी लेवल, स्मृति स्तर जिसको कहते हैं। दूसरा है अंडरस्टैंडिंग लेवल, बोध स्तर, और तीसरा है रिफ्लेक्टिव लेवल, चिंतन स्तर। अगर मैं चाहूँ, मैं अगर इसको एक ग्राफ से या एक चित्र के द्वारा आपको अगर सही एक शॉर्ट फॉर्म में बताना चाहूँ या एक सरल तरीके से समझाना चाहूँ तो हम इसे एक पिरामिड की फॉर्म में ड्रॉ कर सकते हैं, जिसमें से सबसे नीचे वाला स्तर जो है ये हमारा स्मृति स्तर है जिसे हम मेमोरी लेवल कहते हैं। दूसरा हमारा बोध स्तर है जिसे हम अंडरस्टैंडिंग लेवल कहते हैं, और तीसरा हमारा रिफ्लेक्टिव लेवल है जिसे हम चिंतन स्तर कहते हैं। इन तीनों स्तर की कंपैरेटिव अगर स्टडी में बताऊं कि टीचर को इन लेवल पर किन किन इस teaching करते समय क्या ज्ञान का वो परिकलन करता है, तो जो मेमोरी लेवल है वो हमारा थॉटलेस एरिया होता है, यानी विचारहीन क्षेत्र। मेमोरी यानी स्मृति में जो कुछ भी है उसी के बेस पर teaching करना, उसी के लेवल पर, उसी स्तर पर लेकर बच्चे को ज्ञान देना। तो यहाँ पर यहाँ पर कोई थॉट नहीं होते हैं, उसकी जो स्मृति में पहले से मौजूद है वही ज्ञान टीचर बच्चे को देता है।
दूसरा लेवल जो हमारा बौद्ध स्तर है, अंडरस्टैंडिंग लेवल, ये थॉटफुल एरिया है, विचार युक्त क्षेत्र, यानी यहाँ पर कुछ विचार उसके होते हैं, because इसमें अंडरस्टैंडिंग होती है, उसमें बोध होता है, तो उस बोध के बेस पर उसके अंदर कुछ थॉट होते हैं, तो इसलिए that's why it is called the thoughtful area. Last one is the reflective level, जिसको हम मोस्ट थॉटफुल एरिया कहते हैं, अति विचारपूर्ण क्षेत्र, क्योंकि यहाँ बच्चे की कैपेबिलिटी होती है कि वो अपने आप चीज़ों को समझता है, खुद अपने आप उसको ढूंढता है, अपनी दिक्कतों को दूर करता है, इसलिए ये मोस्ट थॉटफुल एरिया है। तो ये एक शिक्षण स्तर का तुलनात्मक अध्ययन है जिसे हम इस तरह से इजीली याद कर सकते हैं। अब इन स्तर पर ही teaching के कुछ मॉडल्स बताए गए हैं, प्रतिमान बताए हैं शिक्षण के। तो पहला जो ये हम पढ़ेंगे मॉडल्स ऑफ teaching में, फर्स्ट है मेमोरी लेवल। तो मेमोरी लेवल पर क्या है, हर्बर्ट ने मॉडल दिया था teaching का। जितने भी ये teaching लेवल पर मॉडल्स हैं, आपको उन सबके प्रवर्तकों के नाम, फाउंडर्स के नेम याद होने चाहिए। कभी कभी शॉर्ट क्वेश्चन में केवल फाउंडर का ही नाम पूछ लिया जाता है। तो मेमोरी लेवल पर हर्बर्ट मॉडल ऑफ teaching है। अंडरस्टैंडिंग लेवल पर मॉरिसन ने दिया था teaching model, and reflective level पर हंट्स ने दिया था मॉडल। तो ये आपको याद होना चाहिए, हर्बर्ट का मेमोरी लेवल, मॉरिसन का अंडरस्टैंडिंग लेवल एंड हंट का रिफ्लेक्टिव लेवल। अब इन तीनों को पूरा ना बता के मैं इनकी शॉर्ट में कंपैरेटिव स्टडी इस टेबल से आपको बताना चाहती हूँ। तो यहाँ मैंने टेबल में ये सीरियल नंबर लिया है, ये करेक्टरिस्टिक्स पॉइंट्स लिए हैं, यानी जिन पॉइंट के बेस पर हम कंपैरिजन करेंगे। ये मेमोरी लेवल हो गया, ये अंडरस्टैंडिंग और ये रिफ्लेक्टिव। तो फर्स्ट अगर हम देखें तो सबसे पहले हम फाउंडर यानी किसने खोजा है ये, तो मेमोरी लेवल हर्बर्ट ने दिया, understanding level H C Morrison ने दिया and reflective level M P Hunt ने दिया। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर, नेचर यानी प्रकृति कैसी है इनकी। जैसा मैंने पीछे बताया था आपको पिरामिड से, तो ये जो मेमोरी लेवल है इसकी प्रकृति थॉटलेस होती है, यानी कोई विचार नहीं होता इसमें, जबकि अंडरस्टैंडिंग लेवल में थॉटफुल होता है और रिफ्लेक्टिव लेवल मोस्ट थॉटफुल होता है। अगर हम अब तीसरे पॉइंट पे आते हैं, मेन ऑब्जेक्टिव्स। तो मेन ऑब्जेक्टिव्स, मेमोरी लेवल का जो मेन ऑब्जेक्टिव है, जो मुख्य उद्देश्य है, वो कॉग्निटिव ऑब्जेक्टिव्स है, ज्ञानात्मक उद्देश्य, यानी ज्ञान को, बाह्य ज्ञान को बच्चे के स्मृति स्तर में पहुंचाना, ये उद्देश्य है मेमोरी लेवल का। अंडरस्टैंडिंग लेवल का अंडरस्टैंडिंग एंड साइकोमोटर ऑब्जेक्टिव है, यानी क्रियात्मक और ज्ञानात्मक, बोधात्मक दोनों उद्देश्यों की पूर्ति करता है ये।
और रिफ्लेक्टिव लेवल पर सिंथेसिस, उसका विश्लेषण करना, संश्लेषण करना और इवेल्युएशन करना। जो भी सोच है, जो भी चिंतन किया है बच्चे ने उस कंटेंट का, उसके बारे में उसको एनालाइज करना, सिंथेसाइज करना और मूल्यांकन उसका करना। संश्लेषण, विश्लेषण और मूल्यांकन, ये ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब फोर्थ पॉइंट आता है इफेक्ट ऑफ इंटेलिजेंस। बुद्धि का क्या इफेक्ट है, क्या प्रभाव है बुद्धि का इन मॉडल्स में। मेमोरी लेवल का कोई डायरेक्ट कनेक्शन, कोई डायरेक्ट संबंध नहीं होता है बुद्धि का, जबकि अंडरस्टैंडिंग, बोध स्तर का जो लेवल है, इसमें बुद्धि का डायरेक्ट संबंध होता है क्योंकि बच्चा समझता है। और तीसरे में development of creative operation capabilities, यानी शिक्षक छात्र की जो सृजनात्मक योग्यताएं हैं उनको बढ़ाना। पांचवा पॉइंट आता है रोल ऑफ टीचर। विभिन्न डिफरेंट मॉडल्स में है टीचर का, शिक्षक का क्या दायित्व है, क्या रोल है, क्या भूमिका है उसकी। मेमोरी लेवल में देखें तो टीचर का मुख्य रोल होता है और ये ऑटोक्रेटिक मेथड पर डिपेंड होता है, यानी जो हमारी ऑटोक्रेटिक विधियां हैं उस पर डिपेंड होता है, यानी यहाँ पर शिक्षक मुख्य है और छात्र गौण रहता है। अंडरस्टैंडिंग लेवल में मेन रोल जो है वो अंडरस्टैंडिंग से होता है, मेन रोल होता है टीचर का, लेकिन शिक्षक बच्चों की आवश्यकताओं के अनुसार उनकी आवश्यकताओं का ध्यान में रखते हुए उसे ज्ञान देता है, बिना इसके नहीं। जैसे इसमें क्या है, मेन है, लेकिन यहाँ बच्चे की आवश्यकताओं का ध्यान नहीं है, यहाँ पर केवल बाह्य ज्ञान को देना है। निरंकुशवादी विधियों पर यह आधारित है। यहाँ पर शिक्षक का रोल मुख्य है, लेकिन उनको बच्चे के आवश्यकता को ध्यान में रखकर ही ज्ञान देना है, उन्हें समझाना है उस ज्ञान को। रिफ्लेक्टिव लेवल की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर टीचर जो है एक गाइड का काम करता है, उसको मार्गदर्शन करता है, बच्चा की चिंतन शक्ति को बढ़ाता है, बच्चा खुद अपने आप सोचता है और उसको आगे लाता है। तो ये जो यहाँ पर टीचर का जो रोल है, it is based on the democratic method of teaching, यानी जो प्रजातांत्रिक विधियां हैं उन पर डिपेंड करते हैं। सिक्स्थ है रोल ऑफ स्टूडेंट। शिक्षक के साथ साथ छात्र का क्या रोल है इसमें। तो मेमोरी लेवल पर छात्र इनएक्टिव रहता है, निष्क्रिय है और इसका सेकेंडरी प्लेस है, यानी गौण स्थान है, केवल वो बच्चा ज्ञान प्राप्त करता है, निष्क्रिय रहता है, सुनता है और उस ज्ञान को अपने अंदर लेता है।
अंडरस्टैंडिंग में भी इनएक्टिव होता है, बट वो एक्साइटेड होता है to understand the new knowledge, यानी नए ज्ञान को प्राप्त करने के लिए उत्सुक रहता है। इनएक्टिव होने के साथ साथ उस उत्सुक है उस नए ज्ञान को प्राप्त करने के लिए। रिफ्लेक्टिव लेवल में कंप्लीटली एक्टिव है स्टूडेंट, एक्टिव रहता है टोटली, पूर्ण तरह से, and try to learn independently, और अधिगम में खुद स्वतंत्र रूप से अपने आप सोचता है, अपने आप सीखता है। सेवंथ पॉइंट को देखें अगर, नेचर ऑफ मोटिवेशन, यानी अभिप्रेरणा की प्रकृति कैसी है। मेमोरी लेवल में अभिप्रेरणा बाह्य रूप से होती है, कंप्लीटली एक्सटर्नल। बोधगम्य में इसमें भी अंडरस्टैंडिंग लेवल में भी एक्सटर्नल है, लेकिन रिफ्लेक्टिव लेवल में जो मोटिवेशन है it is completely internal, उसके अंतःकरण से उसे अभिप्रेरणा मिलती है। एट्थ पॉइंट दें, teaching मेथड। तो यहाँ पर जो teaching मेथड है वो टीचर सेंटर्ड होता है, शिक्षक केंद्रित हम टेक्निक टैक्टिक्स को यूज करते हैं। अंडरस्टैंडिंग लेवल में कंटेंट सेंटर्ड है, जो पाठ्य वस्तु है उससे संबंधित टैक्टिक्स यूज करते हैं। And helpful in giving the knowledge, और ये ज्ञान प्रदान करने में सहायक होते हैं। जबकि रिफ्लेक्टिव लेवल पर चाइल्ड सेंटर्ड होती हैं जितनी भी स्ट्रैटेजी हैं, एंड वो प्रॉब्लम समस्या समाधान विधि का हम यूज़ करते हैं, अन्वेषण विधि का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से ये लेवल। तो आज मैंने आपको यूनिट सेकंड को एक शॉर्ट फॉर्म में समझाया है। आशा करती हूँ कि सभी को समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई इससे रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं या कोई समस्याएं हैं तो आप मुझे वॉइस मैसेज के थ्रू अपनी समस्या भेज सकते हैं, जिसका मैं पूरी तरह कोशिश करूंगी कि उसका अच्छे से समाधान आपको मिल सके। इस यूनिट में आपको ये जो फेजेस हैं ये ध्यान रखना है, लेवल्स ध्यान रखने हैं और इन लेवल्स से रिलेटेड जो भी मॉडल्स हैं उनका ध्यान रखना है और उनके ये जो फाउंडर्स के नेम हैं इनको स्पेशली ध्यान देना है। इन सभी मॉडल्स को मैंने डिटेल में इसलिए नहीं बताया क्योंकि ये स्टेप आप बार दोबारा से एक बार पढ़ लेंगे तो सभी के मोस्ट प्रोबेबली सभी के स्टेप्स एक जैसे हैं, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। तो ये आपको अगर समझ में आ गया होगा तो आप मेरे को बताएं, और अगर कोई दिक्कत है तो आप उसे दोबारा से पूछ सकते हैं। Thank you.